और ये जो डेली क्लास आपकी चल रही है, इसमें हिंदी के बेहतरीन प्रश्नों के यहाँ पर लाया जा रहा है। एक बार देखिए वॉइस वगैरह चेक कर लीजिए। चलिए वॉइस क्लियर आ रही है। देखिए क्वेश्चन नंबर पहला नंबर आपसे यहाँ पर पूछा गया है, अमृत का पर्यायवाची क्या होगा? बताइए इसका आंसर क्या होगा? अमृत का पर्यायवाची क्या होगा? तो अमृत का देखिए पर्यायवाची कई होते हैं, आपके पीयूष होता है, मधु होता है, सुधा होता है, सोम होता है, है ना, कई सारे होते हैं। तो यहाँ पर सोम वाला विकल्प आपको लगा देना, ऑप्शन नंबर बी आपका सही होगा। अगला प्रश्न बताइए, देवनागरी लिपि मूलतः क्या है? है ना, यहाँ पर देखिए आपको बताना है देवनागरी जो लिपि है ये क्या है, आपको बताना है, आंसर क्या होगा। और यहाँ पर हमारे बीच जवाब आ चुका है, मूलतः क्या है, अक्षरात्मक है। एग्जाम को पूछा हुआ प्रश्न है ये, अक्षरात्मक है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपको लगा देना है डी नंबर, जो कि ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर डी नंबर बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न बताइए, इनमें से शुद्ध वाक्य कौन सा है? क्वेश्चन नंबर देखिए तीन नंबर में बताना है शुद्ध वाक्य यहाँ पर कौन सा है। पहला विकल्प लिखा हुआ है पत्ता गिरा गिर पड़ा पेड़ से, ये तो कैसा गलत है। पेड़ से पत्ता गिरा होता है ना, पेड़ से क्या होता है, पत्ता गिरा, ये वाला बिल्कुल आपका सही है। ऑप्शन नंबर आपको यहाँ पर क्या करना है, बी नंबर वाला ऑप्शन आपको टिक कर देना है। अगला प्रश्न बताइए, चलिए यहाँ पर देखिए बताना है सभा में पचासों लोग थे, वाक्य में विशेषण का कौन सा भेद है? यहाँ पर देखिए आपको बताना है सभा में पचासों लोग थे, वाक्य में विशेषण का कौन सा भेद है, है ना। यहाँ पर देखिए आपको कमेंट करना है, राइट आंसर क्या होगा। चलिए यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है। और यहाँ पर देखिए चार नंबर का यहाँ पर कह रहे हैं, यहाँ पर अब पचासों लोग थे, हमें ये नहीं कंफर्म है ना कि पचास लोग कौन कौन से थे, कोई निश्चित संख्या, पचासों लोग थे, पचास कहता तो अलग बात है, पचास लोग थे, पचासों लोग थे, हजारों लोग आए थे, ऐसे बोल नहीं देते कि वहाँ पे हजारों लोग आए थे। अब हजारों आए थे, कोई कंफर्म तो नहीं है ना एक, तो यहाँ पर अनिश्चय हो जाए, अनिश्चित। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी नंबर वाला लगाएंगे, है ना। यहाँ पर जो शब्द संज्ञा सर्वनाम की अनिश्चितता को दर्शाएंगे उन्हें हम अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। अगला प्रश्न बताइए, अनिश्चित होगा, बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए आपको अगला प्रश्न आपको बताना है, जहां एक या अनेक वर्णों की एक ही क्रम में एक एक बार ही आवृत्ति होती है ना, वहां पे कौन सा अलंकार होता है? वहां पर देखिए आपको बताना है अलंकार कौन सा होता है, अलंकार बताना है आपको। तो यहाँ पर दोस्तों याद रखिएगा छह का अनुप्रास अलंकार, बहुत बार आया यही प्रश्न है। हाँ, जहां एक या अनेक वर्णों की एक क्रम में ही एक बार आवृत्ति होती ना, वहां पर आपका होता है, ठीक है ना, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ है, है ना।
चलिए आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर देखिए आपको बताना है तेलुगु शब्द की उत्पत्ति निम्नलिखित किस शब्द से हुई है, है ना। तेलुगु की देखिए उत्पत्ति पूछा गया है तो कह रहे हैं तेलुगु की शब्द की उत्पत्ति संस्कृत के त्रिलिंग से शब्द से हुई है, यानी त्रिलिंग ऑप्शन नंबर बी आपको यहाँ पे करेक्ट कर देना है। हाँ देखिए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। वीडियो को सभी लोग लाइक कर दीजिएगा, जो लोग बाद में आए लाइक शेयर जरूर कर दिए कर दिया करिए। यहाँ पर देखिए सात नंबर आपको बताना है, भारत के उच्चतम न्यायालय तथा उच्च न्यायालयों की भाषा संबंधी निर्देश किस अनुच्छेद में दिया गया है। यह आपको अनुच्छेद बताना है किस अनुच्छेद में दिया गया, बहुत बार प्रश्न आया ये। और ये दोस्तों जो दिया गया आपका, ये आपका आर्टिकल है 348 का फर्स्ट है, और अनुच्छेद नंबर 348 के फर्स्ट में आपका ये कहा गया है उच्च न्यायालयों की भाषा संबंधी निर्देश दिए गए हैं, उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय यानी हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट दोनों हम कह सकते हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी नंबर आपका सही होगा। यहाँ पर देखिए अगला प्रश्न आपको बताना है, हिंदी राम काव्य परंपरा के अंतर्गत एक विशिष्ट कृति है। हिंदी राम काव्य परंपरा के अंतर्गत एक विशिष्ट कृति है, आठ नंबर बताना है। और ये जो आपका है ना, ये आपका आंसर क्या होगा बताइए। आठ नंबर का जवाब बताना है, केशव दास कृत रामचंद्रिका, है ना, बिल्कुल सही है। और यहाँ पर आंसर लगा दीजिए रामचंद्रिका, रामचंद्रिका यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका होगा। अगला प्रश्न आपके सामने है और कमेंट करिए सभी लोग, बताइए क्या होगा। जहां दो या दो से अधिक धातुओं का प्रयोग साथ साथ किया जाता है वह क्रिया क्या कहलाती है। वह क्रिया क्या कहलाती है यहाँ पर आपको बताना है, तो उसे हम कहते हैं संयुक्त क्रिया कहते हैं, ठीक है ना। दो या दो से अधिक धातुओं का प्रयोग जब साथ साथ करेंगे तो क्रिया होती है आपकी संयुक्त होती है, संयुक्त, ठीक है ना, संयुक्त क्रिया होती है। ऑप्शन नंबर सी होगा, है ना, बिल्कुल सही है। यहां पर देखिए आपको बताना है उन्मीलन शब्द का विलोम यहां पर क्या होता है, उन्मीलन का विलोम क्या होगा बताइए। उन्मीलन का विलोम होता है यहाँ पर आपका दस नंबर का ए नंबर, है ना, निमीलन, बिल्कुल सही है। और ग्यारह नंबर बताइए क्या होगा। यहाँ पर बोला गया इनमें से शुद्ध शब्द यहाँ पर क्या, घनिष्ठ कैसे लिखते हैं, घनिष्ठ ठा होता है ना, ऑप्शन नंबर डी, घनिष्ठ, घनिष्ठ है ना, घनिष्ठ होता है। चलिए बारह नंबर बताइए, मेरी तेरी उसकी बात उपन्यास के रचनाकार कौन है। मेरी तेरी उसकी बात, और इनके जो रचनाकार हैं उनका नाम है आपका यशपाल उपन्यास है, बिल्कुल सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर होगा। हाँ बिल्कुल, देखिए यहाँ पर अगर हम बात करेंगे इन्हें 1976 में साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है, 1976 में, याद रखिएगा। हाँ बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ते हैं, चलिए यहाँ पर देखिए तेरह नंबर बताइए, आम के पत्ते किसकी रचना है जिसके रचनाकार को व्यास सम्मान भी मिला है।
है ना। यहाँ पर बताना क्या होगा, तो ये दोस्तों है प्रोफेसर आपके रामदरस मिश्र हैं, है ना, रामदरस मिश्र हैं। ऑप्शन नंबर सी लगा दीजिए, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका होगा। उनके काव्य संग्रह आम के पत्ते, और इन्हें जो दिया गया ना व्यास सम्मान, वो कब दिया गया था ये भी याद रखिएगा, सन 2011 में, सन 2011 में दिया गया था, याद रखिएगा, जब आपकी जनगणना हुई थी, है ना, 2011 में हुई नहीं थी, उससे प्रश्न आपके आते हैं, उसी समय दिया गया था प्रोफेसर रामदरस मिश्र को। चलो आगे बढ़ते हैं। मुहावरा है अक्ल का दुश्मन होना। अक्सर आपने सुना होगा अक्ल का दुश्मन होना, इस मुहावरे का क्या मतलब होता है, बताइए इसका आंसर क्या होगा। अक्ल का दुश्मन का मतलब होता है महामूर्ख होता है, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर डी होगा। यहां पर बताइए कौन सा वर्ण उच्चारण की दृष्टि से दंत नहीं है। अब देखिए दंत नहीं है पूछा गया है, जैसा कि आप जानते हैं के टी एम डो, ये हमने ट्रिक बताया है, ये कंठ तालव्य मूर्धन्य है ना, दंतव्य और दंतोष्ट, ये आपका ओष्ठ है। तो देखिए दंत ओष्ठ, ये का वर्ग है, हाँ ना, का वर्ग से हमने पूरा पा वर्ग तक लिख रखा है, है ना, का चा वर्ग टा वर्ग ता वर्ग, है ना। अब यहाँ पर देखिए दंत आया ना, के टी एम, दंत किसमें आ रहा है, इसमें आ रहा है, ये का वर्ग है, ये चा वर्ग है, ये टा वर्ग है, ये ता वर्ग है। तो दंत में आता है ता वर्ग, अब ता वर्ग में ता था दा धा ना ये सब आते हैं, लेकिन टा थोड़ा आता है। ये तो आपका आता है किसमें आता है बताओ, इसमें आएगा मूर्धन्य में आएगा। चा वर्ग किसमें आएगा, तालव्य में आता है ना, चा छा जा झा ई वाला। और मूर्धन्य में टा ठा डा डा वाला, ठीक है। और ओष्ठ में जानते हैं पा फा बा मा, पा वर्ग वाला। ऐसे याद रखेंगे ना, के टी एम do, के टी एम तो गाड़ी है, डी ओ याद रखिए, इससे आपको आसानी रहेगी एग्जाम में पहचानने में, नहीं तो गलत कर देंगे। चलो सोलह नंबर बताइए, इसमें यहाँ पर जवाब क्या होगा। इनमें से कौन सा शब्द केवट शब्द का अर्थ नहीं है? केवट शब्द का अर्थ नहीं है ये बताना है आपको, तो आप कहेंगे केवट शब्द का जो निपुण लिखा है ना ये नहीं होता है, बाकी धीवर है, मल्लाह है, मांझी है, ये सब है। ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर होगा। यहां पर आपको बताना है नेत्रहीन में कौन सा समास होगा। नेत्रहीन में समास कौन सा होगा, आसान प्रश्न है। यहां पर आपका होगा नेत्र से हीन, अर्थात नेत्रहीन, यानी यहां पर आपका कारक चिन्ह यूज हो रहा है, इसलिए तत्पुरुष समास आपको लगाना होगा, याद रखिएगा। यहां पर देखिए आपको बताना है अच्छे नागरिक राष्ट्र हित में काम करते हैं, इस वाक्य में अच्छे किस प्रकार का विशेषण है। अच्छे जो है किस प्रकार का विशेषण है यहाँ पर आपको बताना है। और यहाँ पर अठारह नंबर का बताया जा रहा है गुणवाचक है, जो कि बिल्कुल कहीं ना कहीं गुण को बता रहा है अच्छे, है ना, इसलिए आंसर लगा दीजिए डी नंबर। यहाँ पर देखिए आपको बताना है कदर का पर्यायवाची कौन सा नहीं है, उन्नीस नंबर। कदर के पर्यायवाची आपका देखिए आदर होता है, श्रद्धा होता है, महत्व भी होता है, लेकिन जो विस्मय लिखा हुआ है ना, विस्मय आपका नहीं होता, ठीक है ना, विस्मय आपका नहीं होगा, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर डी आपको लगाना है। चलो आगे बढ़ते हैं, बीस नंबर बताइए, मुरारी शब्द में कौन सा समास है? मुरारी, अब तो आप समझ गए होंगे, है ना, कि मुरारी में क्या होगा, बहुव्रीहि समास है।
हाँ देखिए, जिसमें दोनों पद प्रधान नहीं होते हैं, तीसरा कोई पद प्रधान होता है, वो बहुब्रीहि समास होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर, यहाँ पर आप देख रहे हैं ना, बिल्कुल सही है। मुरली को धारण करने वाले मुरारी, है ना। हाँ, आप समझ गए होंगे किनकी हम बात कर रहे हैं। आंसर लगा दीजिए यहाँ पर बहुब्रीहि समास। आगे बढ़ते हैं, स्थावर का विलोम बहुत बार कराया है, स्थावर का विलोम हमने बहुत बार कराया, जंगम होता है, याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी सही है। अगला प्रश्न बताइए, अगे कृत, है ना, अगे जी के जे कृत है ये, आंगन के पार द्वार के लिए कौन सा पुरस्कार प्राप्त हुआ है? ये आपका मिला है जो साहित्य का पुरस्कार कहते हैं, हिंदी साहित्य का सबसे बड़ा पुरस्कार है ज्ञानपीठ पुरस्कार, जो कि 1965 में पहली बार दिया गया था जी शंकर कुरूप को। ये हमने प्रश्न बहुत बार कराया है। ज्ञानपीठ पुरस्कार की स्थापना आपकी 1961 में हुई थी। और यहाँ पर जो 22 नंबर का जवाब होगा आपका, यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब है यहाँ पर साहित्य अकादमी पुरस्कार कब दिया गया था, ये डेट याद रखिएगा। बिल्कुल सही जवाब बताया जा रहा है, कह रहे हैं उन्नीस सौ चौंसठ में दिया गया था, बिल्कुल सही है, उन्नीस सौ चौंसठ में दिया गया था, हाँ उन्नीस सौ चौंसठ में साहित्य अकादमी पुरस्कार, ठीक है ना। साहित्य अकादमी, एक सेकेंड, बाईस नंबर है ना, आंगन के पार, आंगन के पार द्वार, हाँ सही तो है, साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया, सही, उन्नीस चौंसठ, ज्ञानपीठ नहीं, साहित्य अकादमी पुरस्कार है, ऑप्शन नंबर बी होगा उन्नीस चौंसठ में। ये तो आपका पहली बार उन्नीस सौ पैंसठ में दिया गया था, है ना, उन्नीस सौ पैंसठ में दिया गया था, जी शंकर कुरूप को दिया गया था, ठीक है, इसकी स्टार्टिंग यहीं से होती है, इसलिए ये नहीं होगा, साहित्य अकादमी पुरस्कार है। आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर देखिए तेईस नंबर में आपसे पूछा गया कथनी शब्द में कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है। प्रत्यय जो शब्दांश के पीछे आते हैं यानी बाद में लगते हैं, उपसर्ग शब्दांश के पहले आते हैं। आसान प्रश्न होना चाहिए कथनी का, तो यहाँ पर आपका आंसर होगा यहाँ पर कथन ई है, कथन हो गया आपका शब्द, ई हो गया आपका प्रत्यय, बिल्कुल सही है। आगे हम बढ़ेंगे, यहाँ पर देखिए चौबीस नंबर का जवाब देना है। मुख्यार्थ की बाधा होने पर रूढ़ या प्रयोजन से अन्य अर्थ का ग्रहण होता है, वह शब्द शक्ति क्या कहलाती है? वह शब्द शक्ति क्या कहलाती है? यहाँ पर बता रहे हैं चौबीस नंबर का लक्षणा, है ना, लक्षणा बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर आपका ए होगा, ये भी पूछा गया प्रश्न है। और यहाँ पर देखिए आपको बताना है वर्तमान काल के कितने भेद हैं। वर्तमान काल के वैसे तो आपके कितने भेद हैं बताना है, है ना, वर्तमान काल के कौन कौन से भेद हैं। पच्चीस नंबर, सामान्य वर्तमान काल, अपूर्ण वर्तमान काल, पूर्ण वर्तमान काल, संदिग्ध वर्तमान काल, संभाव्य वर्तमान काल, है ना। तो आंसर कितने हुए बताइए।
देखिए, सामान्य वर्तमान काल, अपूर्ण वर्तमान काल, पूर्ण वर्तमान काल, संदिग्ध वर्तमान काल, तात्कालिक वर्तमान काल, संभाव्य। एनसीईआरटी में आपका क्या है, छह ही प्रकार के बताए गए हैं, है ना, काल, वर्तमान काल। तो यहाँ पर आंसर बताइए क्या लगाएँ। वर्तमान काल के देखिए यहाँ पर भेद आपको बताना है कितने होंगे, छह लगाएँ कि पाँच लगाएँ, क्योंकि कई जगह आपको छह मिलता है, कई जगह पाँच मिलता है, है ना। तो इस प्रश्न में थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है कि कौन सा लगाया जाए, ठीक है ना। बताइए इसका आंसर क्या होगा। हाँ, भूतकाल के तो छः हैं, ठीक है ना, वर्तमान काल के हमने पूछा है तो यहाँ पर पाँच वाला लगा दीजिए ऑप्शन नंबर। यहाँ पर आपका पच्चीस नंबर क्या होगा, बी होगा। सामान्य वर्तमान काल, तत्कालिक वर्तमान काल जिसे आप अपूर्ण कहते हैं, पूर्ण वर्तमान काल, संदिग्ध और संभाव्य हो गया, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आप लगा दीजिए। आगे बढ़ते हैं, छब्बीस नंबर बताइए। छब्बीस नंबर देखिए आपको यहाँ पर बताना है क्रिया के पद परिचय में इनमें से क्या क्या होता है, है ना। यहाँ पर देखिए आपको बताना है, राइट आंसर बताइए यहाँ पर क्या होगा। क्रिया के पद परिचय में इनमें से क्या क्या होता है, छब्बीस नंबर। और छब्बीस नंबर का कह रहे हैं उपरोक्त सभी, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। क्रिया का प्रकार, वाच्य सब होते हैं, ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिए। अगला प्रश्न देखिए यहाँ पर पूछा गया है वाच्य के कितने भेद होते हैं। वाच्य के कितने भेद होते हैं आपको बताना है, वाच्य के कितने भेद होते हैं। सत्ताईस नंबर यहाँ पर कह रहे हैं कर्तवाच्य, भाववाच्य और आपका कर्म, तीन होते हैं। ऑप्शन नंबर कर्त, कर्म और भाव, ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी होगा। चलिए आगे बढ़ते हुए दिन भर पढ़ता रहता है, इसमें अव्यय बताइए कौन सा है, अट्ठाईस नंबर। तो अव्यय यहाँ पर क्या होगा, अट्ठाईस नंबर दिन भर में निपात अव्यय है, है ना, निपात, ऑप्शन नंबर बी। यहाँ पर देखिए आपको बताना इनमें से किस शब्द के रूप एक वचन और बहुवचन में समान नहीं पाए जाते हैं। इनमें से किस शब्द के रूप एक वचन और बहुवचन में समान नहीं पाए जाते, उनतीस नंबर बताना है। और द्रव्यवाचक संज्ञाओं का जो प्रयोग है ना, सदैव आपका एक वचन में किया जाता है, अतः हम कह सकते हैं पानी जो है सदैव एक वचन में प्रयुक्त होने वाला शब्द है। वर्षा आपका एक वचन में होता है, प्रेम एक वचन और बहुवचन दोनों में आपका समान रहता है। इसलिए आंसर जो होगा विकल्प नंबर यहाँ पर लगाना पड़ेगा, इनमें से कोई नहीं, है ना, इनमें से कोई नहीं वाला ऑप्शन आपका होगा। देखिए प्रेम, पानी, वर्षा एक वचन और बहुवचन में समान आपके नहीं पाए जाते हैं ना, तो इसलिए या तो आप तो एक में लगा नहीं सकते, इसलिए इनमें से कोई नहीं लगाना पड़ेगा, तीनों ही आपके नहीं पाए जाते हैं। आगे बढ़ेंगे, स्थूल का देखिए विलोम बताना क्या होगा, तीस नंबर। तो स्थूल का विलोम यहाँ पे सूक्ष्म होगा, इनमें से कौन सा शब्द आपका अर्थ का विलोम है। अर्थ का विलोम होता है इति, क्या होता है, इति होता है। इनमें से कौन सा शब्द रूप भिन्न है, है ना, कौन सा शब्द रूप आपके यहाँ पर भिन्न है आपको बताना है। बत्तीस नंबर में बताइए आंसर क्या होगा।
यहाँ पर देखिए भिन्न है, आपको बताना है, तो यहाँ पर जो निगोड़ा लिखा है ना, यही वाला भिन्न है, बाकी तो सब सेम है, है ना, ऑप्शन नंबर डी होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये दूसरा टेस्ट हमारा स्टार्ट हो गया है और यहाँ पर भी देखिए आपसे पहला प्रश्न पूछा गया है, सज्जन शब्द में समास यहाँ पर कौन सा होगा? चलिए कमेंट करिए सभी लोग, सज्जन शब्द में यहाँ पर समास यहाँ पर कौन सा होगा, है ना। यहाँ पर देखिए आपको बताना है सज्जन शब्द में समास यहाँ पर कौन सा होगा, तो यहाँ पर कर्मधारय समास होगा, है ना, इसका समास विग्रह होगा सत है जन जो, ठीक है ना, जहाँ पर जो शब्द आता है ना वहां पे कर्मधारय समास लगता है। द्वंद्व समास में दोनों पद प्रधान होते हैं, याद रखिएगा। <clears throat> जहां पहला पद प्रधान हो तथा विशेषण हो और अंतिम पद विशेष हो, वहां पे कर्मधारय समास होता है, याद रखिएगा, विशेषण और विशेष जहां पे हो। एक भारतीय आत्मा के नाम से कविता की रचना किसने की? यहां पर देखिए आपको बताना है, एक भारतीय आत्मा के नाम से कविता की रचना किसने की? एक यहाँ पर हमारे भी जवाब आ गया है, कह रहे हैं माखन लाल चतुर्वेदी ने की, बिल्कुल सही है, है ना, माखन लाल चतुर्वेदी लगा दीजिए, ऑप्शन नंबर सी होगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका है। यहाँ पर देखिए आपको बताना है पश्चिमी हिंदी का संबंध किस अपभ्रंश से माना जाता है? पश्चिमी हिंदी का जो संबंध है ना, ये आपका माना जाता है आपका सौरसेनी अपभ्रंश से माना जाता है। ऑप्शन नंबर आपका पहला विकल्प सही है। चलिए यहाँ पर देखिए चार नंबर आपको बताना है, यहाँ पर करेक्ट आंसर बताइए क्या होगा। जो तर्क द्वारा माना जा चुका हो इस वाक्यांश के लिए उपयुक्त शब्द यहाँ पर क्या होगा? जो तर्क द्वारा माना जा चुका हो, चार नंबर, तो ये आपका होगा तर्क सम्मत होगा। क्या होगा? तर्क सम्मत होगा, ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। यहां पर देखिए आपको बताना है, अगला प्रश्न है, रामचंद्र शुक्ल द्वारा लिखित आलोचनात्मक ग्रंथ निम्न में से कौन सा आपका नहीं है? है ना, कौन सा नहीं है आपको बताना है। तो आप कहेंगे सर शिल्प और दर्शन वाला जो दिया गया नहीं, ये नहीं है। तो हमने कहा फिर इसके रचनाकार कौन है? तो आप कहेंगे इसके रचनाकार हैं आपके सुमित्रा नंदन पंत हैं। कौन है भैया? पंत हैं, सुमित्रा नंदन पंत हैं, इसलिए यही वाला नहीं होगा, बाकी तो सब आपके हैं, बाकी सब सही थे, ऑप्शन नंबर बी को सिर्फ छोड़ के। यहाँ पर देखिए नेक्स्ट प्रश्न बताना है, पूर्व मध्यकाल को हिंदी साहित्य में किस नाम से भी जाना जाता है? तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? पूर्व मध्यकाल को जो जानते हैं ना वो आपका है भक्ति काल। क्या है? भक्ति काल, ऑप्शन नंबर सी होगा। यहाँ पर बोला गया कोष्टक के लिए विराम चिन्ह का नाम बताइए। कोष्टक जैसे आपको दिख रहा है ना, तो इसके देखने से शक्ल लग रही होगी विस्मय बोधक का होता है। अल्प विराम में सिर्फ कामा लगा होता है, पूर्ण विराम में ऐसे होता है, प्रश्नवाचक में ऐसे होता है, ये जो ऐसे बनाया है ना ये विस्मयादि बोधक होता है। चलिए आठ नंबर बताइए, बहुत बार प्रश्न कराया हमने ये वाला। पीपर पात सरिस मंडोला में कौन सा अलंकार होगा?
ये प्रश्न हमने बहुत बार कराया है। पीपर पात सरिस मंडोला में उपमा अलंकार है। यहाँ मन उपमेय पीपर पात उपमान सरिस वाचक पद है, डोला साधारण धर्म है। तो जब वस्तु या व्यक्ति की जो तुलना होती है ना, किसी दूसरे व्यक्ति से की जाती है, तुलना जहाँ होगी वहाँ समझ जाओ उपमा अलंकार होता है। अब पीपर पात सरिस मंडोला, तो यहाँ पे उपमा अलंकार लगाना बहुत बार प्रश्न आया है, इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा, अक्सर पूछ लेता है पेपर में। चलिए यहाँ पर बताइए तद्भव शब्द यहाँ पर कौन सा है, नौ नंबर। तो आप कहेंगे धतूरा भी होता है, डोरा भी होता है, जुआ भी होता है, तो सभी लगा दीजिए, आल आप दीजिए। यहाँ पर देखिए अगला प्रश्न आपसे यहाँ पर पूछा गया है, भक्ति रस के प्रतिष्ठापक आचार्य इनमें से कौन है? हाँ ना, कौन है यहाँ पर आपको बताना है। तो ये आपके जो आचार्य हैं ना, उनका नाम है आपका, हाँ, रूप गोस्वामी कह रहे हैं। रूप गोस्वामी देख लीजिए किनका किनका जवाब आ रहा है। हाँ, रूप गोस्वामी बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां पर देखिए ग्यारह नंबर में आपसे पूछा है, इनमें से बताइए कौन सा कथन आपका सही है। मतलब कथन जो सही है ना वो आपको बताना है, है ना। ग्यारह नंबर में बताइए सही कौन सा है। जिस शब्द से किसी का कार्य करना या होना समझा जाता है ना, उसे हम क्रिया कहते हैं। क्रिया का मूल धातु है, याद रखिएगा, धातु क्रियापद के उस अंश की क्रिया को कहते हैं जो किसी क्रिया के प्रायः सभी रूपों में पाया जाता है। और जिन मूल अक्षरों से क्रियाएं बनती है ना, उन्हें हम धातु कहते हैं। इसलिए विकल्प जो आपका यहाँ पर लिखा है ना सी नंबर, क्रियापद के उस अंश को धातु कहते हैं जो प्रायः सभी रूपों में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी वाला बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर होगा। चलिए यहाँ पर देखिए अगला प्रश्न बारह नंबर बताना है, त्रिधारा नामक ग्रंथ के रचनाकार कौन है? त्रिधारा नामक ग्रंथ के रचनाकार कौन है, उनका आपको नाम बताना है और उनके रचनाकार हैं आपके त्रिधारा। जवाब आ चुका है सुभद्रा कुमारी चौहान। बारह नंबर का कह रहे हैं, बारह नंबर का सी नहीं होगा, बारह नंबर का सी है कि ए है बताइए, कंफ्यूज मत होइए, सभी लोग यहां पर कमेंट करिए। त्रिधारा नामक ग्रंथ के रचनाकार कौन है, क्योंकि गलत नहीं होना चाहिए, है ना। ये प्रश्न आया है कई बार, है ना, काफी लोगों के अलग अलग आंसर हैं। बताइए इसमें राइट आंसर क्या होगा। हाँ, त्रिधारा पहला ही है, सुभद्रा, ये क्या बोलते हैं, सुभद्रा कुमारी चौहान, है ना, तीसरा विकल्प सी होगा, ऑप्शन नंबर सी है सुभद्रा कुमारी चौहान, पहला नहीं सी वाला होगा। चलो आगे बढ़ते हैं। इनमें से कौन सा शब्द जो है सफेद का विलोम, देखिए सफेद का विलोम पूछा, कितना आसान है, सफेद का विलोम क्या होता है, है ना, बताइए सफेद का विलोम क्या होगा। बहुत लोग सोच रहे होंगे सफेद का विलोम काला कर दीजिए, है ना, काला, काला होगा।
सफेद का विलोम क्या होगा? काला। आगे बढ़ते हैं, इनमें से बताइए सम उपसर्ग से निर्मित शब्द रूप यहाँ पर कौन सा है? चौदह नंबर है ना, यहाँ पर देखिए आपको बताना है, तो यहाँ पर सम्मेलन भी है, संस्कृत भी है, संस्कार भी है, उपरोक्त सभी लगा दीजिए। यहाँ पर देखिए प्रश्न बहुत बार आया ये वाला जो आपसे पंद्रह नंबर पूछा गया है, मैला आंचल उपन्यास में तहसीलदार विश्वनाथ प्रसाद के पौत्र का क्या नाम था? है ना, वैसे भी आप लोग जानते होंगे मैला आंचल जो है फणीश्वर नाथ रेणु का ये उपन्यास है, और अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर उनके पौत्र का क्या नाम था? नीलोत्पल नाम था। ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपको लगा देना है, राइट आंसर आपका यहाँ पर बी होगा। अगला प्रश्न बताइए, ग्रंथ के बचे हुए अंश जो प्राय अंत में जोड़े जाते हैं ना, इनमें से क्या है? सोलह नंबर में देखिए यहाँ पर बताना है, उन्हें हम क्या कहते हैं? उन्हें हम परिशिष्ट कहते हैं। ऑप्शन नंबर आपको ए नंबर यहाँ पे लगा देना है। यहाँ पर बोला गया शुद्ध वाक्य, यहाँ पर बताइए सत्रह नंबर में क्या होगा? शुद्ध लिखा हुआ है मोहन सुबह ही पटना सिधार गया, पहली बात तो गलत लिखा हुआ है, मोहन सुबह ही पटना चला गया, है ना, सुबह ही पटना चला गया, हाँ ये वाला सही है, ऑप्शन नंबर बी वाला आपका बिल्कुल सही है। आगे देखिए प्रश्न है, इनमें से बताइए आगे नात ना पीछे पगाहा, इसका क्या मतलब होता है? ये वर्ड आपने जरूर सुना होगा, आगे नात ना पीछे पगाहा, इसका मतलब यही होता है किसी तरह की जिम्मेदारी ना होना, ठीक है ना, मतलब उसके आगे पीछे कोई ना हो, है ना, कोई जिम्मेदारी नहीं, तो आप कह सकते हैं आगे नाथ ना पीछे पगहा, इसका मतलब होता है किसी तरह की जिम्मेदारी ना होना। अठारह नंबर का यहाँ पर डी नंबर आपका सही होगा। उन्नीस नंबर में बताना है बाल की खाल निकालना, इसका क्या मतलब होता है? बाल की खाल निकालना इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब यही होता है, है ना, बहुत मीन मेख निकालना। चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात, इसका क्या मतलब होता है? ये तो आसान है, चार दिन की चांदनी यानी थोड़े दिन का ही सुख, है ना, थोड़े दिन का ही सुख। अगला प्रश्न आपसे यहाँ पर पूछा गया है, साहित्य में रस का अर्थ क्या होता है? साहित्य में रस का अर्थ दोस्तों क्या होता है? साहित्य से मिलने वाली आनंद भूति। ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका, वैसे भी रस का शाब्दिक अर्थ आनंद होता है, इसलिए आनंद से रिलेटेड होगा, है ना, साहित्य से, से मिलने वाली, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, और यहाँ पर देखिए आपको बताना है इनमें से कनक, कनक ते बड़ा मुहावरा पढ़ा है ना अलंकार में, कनक, कनक क्या होता है? एक तो सोना होता है, एक धतूरा होता है, और क्या होता है, और क्या होता है यहाँ पर बताइए। छल शब्द जो होता है कनक अर्थ नहीं है, खजूर होता है, ठीक है ना, छल नहीं होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अमेंडमेंट का हिंदी पर्यायवाची क्या होगा? अमेंडमेंट जानते होंगे, संविधान संशोधन में पढ़ते हैं ना ये वर्ड, तो ये किसमें आएगा? संशोधन में आएगा। अगला प्रश्न है, मैं विदेश नहीं जाऊंगा किस प्रकार का वाक्य है? मैं विदेश नहीं जाऊंगा, है ना, ये कैसा है? ये आपका निषेधवाचक वाक्य है आपका।
निषेधवाचक वाक्य है, याद रखिएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। निषेधवाचक जानते हैं क्या होता है? जिससे किसी के बात के ना होने का बोध हो, ठीक है ना। अस्सी की आमद नब्बे खर्च, इस लोकोक्ति क्या मतलब होता है? अस्सी की आमद नब्बे खर्च, इसका मतलब यही होता है आय से अधिक खर्च, मतलब आय कम है और खर्च अधिक हो रहा है, इसी को बोलते हैं, ठीक है ना। चलिए छब्बीस नंबर बता दीजिए सभी लोग। यहाँ पर देखिए पूछा गया छाया, आकाशदीप, प्रतिध्वनि, पुरस्कार, आंधी, ये सब किस विधा की रचना है? ये सभी किस विधा की रचना है? तो याद रखिएगा ये सभी आपकी कहानी विधा की रचना है। कहानी विधा की रचना याद रखिएगा, छाया, आकाशदीप, प्रतिध्वनि, ये सब आपकी है। चलिए आगे बढ़ेंगे और यहाँ पर देखिए सत्ताईस नंबर में आपसे पूछा गया, चार विकल्प दिए गए हैं और उस विकल्प का चयन करके बताइए जो सबसे अच्छा एक शब्द आपका विकल्प है। रात में घूमने वाला, रात में जो घूमता है उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम निशाचर कहते हैं, राक्षस कहते हैं, है ना। राक्षस तो रात में घूमते हैं। आगे बढ़ेंगे, अट्ठाईस नंबर बता दीजिए यहाँ पर क्या होगा। यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर विकल्प है चार दिए गए, चलो ठीक है, बात है ठीक है। कह रहा दिए गए अनेकार्थी शब्द का एक अर्थ है, उस शब्द को पूरा करिए। मुद्रा, अट्ठाईस नंबर कह रहे हैं मुद्रा अनेकार्थी शब्द है जिसके अर्थ होते हैं रूप होता है, सिक्का होता है, मुहर होता है, आकृति होता है, कई सारे होते हैं। ऑप्शन नंबर ए लगा दीजिए, फिर रूप आ गया। यहाँ पर देखिए आपको बताना निम्नलिखित प्रश्न में से चार विकल्पों में से सही कर्ता कारक को पहचानिए। रोहन ने हॉकी खेली, अब रोहन ने हॉकी खेली है, है ना, तो बोला गया है कि भैया कर्ता कारक बता दीजिए, तो सिंपल सी बात है, कर्ता कारक पूछा है, कर्ता ने, तो रोहन ने, रोहन तो करता है, कर्ता कारक पूछ लिया है, तो यहाँ पर ने लगाएँगे। उनतीस नंबर का बी, कर्ता कारक ने ने का प्रयोग किया गया, ठीक है ना, गलती से रोहन मत लगा दीजिएगा, जो कर्ता, कर्ता कारक पूछा है, कर्ता ने कर्म को पढ़ते ना, कारक आठ प्रकार के होते हैं, तो उसमें आपका जो आया ये वाला लगाना था। दिए गए प्रश्न का सही विकल्प आपको बताना है, कर्ता का क्या अर्थ होता है। कर्ता का सिंपल सी बात है, अर्थ वही होता है जो कार्य करे, कार्य करने वाले को क्या बोलेंगे, कर्ता बोलेंगे। चार विकल्प आपके सामने हैं, आपको बताना है कि बताइए आज वर्षा होगी, है ना, आज वर्षा होगी, हमने बोल दिया आज वर्षा होगी, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है आज वर्षा होगी, है ना। वैसे तो ये होगी गागी भविष्य काल की बात हो रही है, अब भविष्य काल का एक ही ऑप्शन लगा है तो इसमें कोई कंफ्यूजन ही नहीं होना है, सीधे मार दो ऑप्शन नंबर सी, है ना। भविष्य में, भविष्य काल का मतलब क्या होता है, होगा। चार विकल्प इसमें दिए गए हैं, बोला गया बताइए सही सकर्मक क्रिया का उदाहरण। सकर्मक मतलब समझ लीजिए, सकर्मक का मतलब होता है जिसमें कर्म हो। एक होता है अकर्मक, जब हम अकर्मक की बात करते हैं, अकर्मक की बात करते हैं तो उसमें कर्म ना हो, आ लगा दिया ना, कर्म ना हो, यानी ये कर्म के साथ होगा, ये कर्म के साथ होगा, ठीक है ना, सकर्मक। अब इसमें देखिए कर्म है किसमें, बत्तीस नंबर आप पढ़िए खुद ही मालूम हो जाएगा। हंस रही है, ये तो पहली बात तो कर्म है नहीं, क्रिया है, हंसना, उड़ना, उगना, ये सब क्रियाएं हैं।
अब यहाँ लिखा है बजा रही है तो ठीक है, मालूम चल रहा है कि चलो बजा रही है, कोई बात नहीं, बट वीणा तो आपका है ना कर्म है, क्या बजा रही है? वीणा बजा रही है, तो वीणा कर्म हो गया ना, कर्म इसी में निकल के आया। तो ऐसे जब सेंटेंस आएंगे, वाक्य आएंगे अकर्मक सकर्मक के, तो उनको आप पढ़ के ही निकाल लेंगे कि कर्म है कि नहीं है, बस थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लेंगे, आराम से आपका हो जाएगा। इसके लिए हम एक आपको अलग से वीडियो करा देंगे टॉपिक वाइज, उसमें कुछ थ्योरी वाला भी पार्ट कवर कर देंगे, तो थ्योरेटिकल जो प्रश्न आपके मतलब अच्छे समझ जाएंगे। और बाकी प्रैक्टिस तो हम डेली करवा ही रहे हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस, बाकी एक बार थ्योरी वाली क्लास लेंगे, एक ही दिन लेंगे लंबी क्लास, मैराथन संडे को आसपास रख देंगे, पूरा थ्योरेटिकल एक बार उसमें पूरा खत्म कर देंगे, ट्रिक बता देंगे कैसे किसको क्या याद करना है, तो उससे क्या होगा कि आपको एग्जाम में फायदा मिलेगा। मतलब पढ़िए कंटेंट कम, लेकिन ऐसा पढ़ें जो एग्जाम के लिए आपके लायक हो, जो एग्जाम में आपके फंसे, ठीक है ना। तो उतना ही पढ़िए, लेकिन बस अच्छे से पढ़िए और सारी चीज़ों को कॉन्सेप्ट लेकर चलिए कि ये वाला चीज़ हमें क्लियर हो गया, अभी ये टॉपिक बचा है, तो बहुत ही आराम से आप यूपी पुलिस एग्जाम निकाल लेंगे, कोई इसमें दिक्कत नहीं होगी। उम्मीद है सेशन अच्छा लगा होगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। सभी को धन्यवाद, सभी को जय हिंद, सभी को वंदे।